हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टु माई यूटूब चैनल फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ, सिर्फ चार काजू के बीस खाने से आप लोगों को मिल सकते हैं काफी सारे स्वास्तियलाब सबजी फ्रेंड्स, सूखे मेवों में काजू सबसे ज़्यादा श्वादिस्ट और पोस्टिक मेवा होता है, सबजी बनाने से लेकर इसका परियोग कई तरह के मीठे पकवानों में किया जाता है, इसके इलावा इसका फाइदा हमारे सेहत और हमारे सौंदर या दौनों के ल होते हैं, मगर काजू में सबसे ज़्यादा प्रोटिन पाया जाता है, प्रोटिन के साथ साथ इसमें बिटामिन बी भी काफी ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, जो कि हमें कैंसर जैसे रोक से बचा सकता है, तो जिन लोगों को भी कैंसर की प्रॉबलम है, उन लोगों काजू का सेवन जरूर करना चाहिए वहीं इसका दूसरा जो फाइदा हमें होता है वो होता है हमारे दिमाग के लिए एंटी ऑक्सिडेंट से भरपूर काजू हमारे दिमाग के लिए वी काफी ज़्यादा लाबदायक होता है पढ़ने वाले बच्चों को रोजाना 5-6 लोगों ने रोजाना सुबह और शाम 5-6 काजु के बेज लेने हैं और उन्हें खा लेने हैं ऐसा करने से आप लोगों का दिमाग काफी ज्यादा तेज चलेगा आप लोग पढ़ाई में काफी अच्छे हो जाएंगे इसके लाओ फ्रेंड्स इसका जो तीस्ता फाइदा हम लिए मोनसेचुराइड एक ऐसातव है जो हमारे हड़ियों और हमारे दिल दोनों को स्वस्थय बनाई रखने में मदद करता है काजु में कॉलेसेट्रोल लेवल भी बहुत कम मातरा होता है मोनो सेचुराइड एक ऐसातव होता है जो हड़ी और हमारे दिल को स्वस्य रखने में मददका साबित होती है आप लोगों ने बस दो से चार काजु के बीज लेने हैं उन्हें दूद में डाल कर पी लेना है ऐसा करने से आप लोगों की हड़ियां मजबूत हो जाती हैं के लाव फ्रेंड्स काजु में कॉलिस्टरॉल लेबल भी काफे कम होता है तो अगर आप लोगों को हार्ट से जुड़ी कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लोग रोजाना सुबह शाम दो से चार काजु के बीज जरूर खाएं ऐसा करने से आप लोग हार्ट की प्रॉब्लम से बचे रहते हैं आपका कॉलिस्टरॉल लेब कमी हो रही है खून आपके शरीर में बिल्कुल भी नहीं है तो आप लोग रोजाना काजु का सेवन करें आप लोग चाहें तो काजु में कुछ बादाम के बीज भी मिलाकर ले सकते हैं ऐसा करने से आपका खून काफी ज़्यादा मात्रा में बढ़ेगा और आप लोगों क को जो खून की कमी की प्रॉब्लम है वो सोट आउट हो जाएगी स्केल आउट फ्रेंड्स काजु खाने से हमारे शरीर का पासन तंत्रे भी काफी ज़्यादा मजबूत होता है क्योंकि काजु में भरपूर मात्रा में एंटी ऑक्सिदेंट पाये जाता है जो कि हमारी पाच क्रिया को मदबूत करता है